यहां पे पैरेंट्स एर्जिश के बैने तले बैठा हूं किया आपकी यह पेरेंट्स एרגिस्टर है कहीं पे mm लहीं संख्यार मिशहरा से है कोई दोड़ा से हैं आप समयधार है अब कोई नहीं दिख रही हैं प्रॉटे के साथ क्यों नहीं सुनिए सारी पेरेंट असोसेशन आने वाली है तीन-चार लोग आएंगे सभी कठे तो आ नहीं सकते और हर प्रोटेस्ट में वो आ रहे हैं तीन-चार-चार लोग आ कि ये कोई मैं चाहता तो यहां 50 वों अपने प्डेशन अपने मोहले के बिठा देता अभी बहुत आपकी ये क्रेंट कहा रहे है मैं परदान अमित कपूर जी आज से यहां पे प्रोटेस्ट पे बैठे हुए हैं और इनके साथ कुछ लोग भी लेकिन को भी स्कूल को स्पेस्ट को मान रहा दो पड़ है। पहले इस पोटेक्स के वज़ा से मेरे को अड्मिशन नहीं दे रहे कि आप मीडिया के सामने आए हम देखते हैं कैसे अड्मिशन मिलेगी आपको कौन से स्कूल की बद्ध क्राइश स्कूल नुश्या रगी अभी तक मुझे उन्हों ड्मिशन नहीं थी बच्चों को अड्मि बच्चे तो पढ़ रहे होंगे लेकिन वह स्कूल के फेवर में आये था उनको बलाया गया था पहले दिन हमें बोला कि स्कूल दिस्टारब होगी लेकिन जब दूसरे दिन उन्होंने 20-30 बंदे बलाए प्रिंसिपल के आफिस में मीडिया जाती है सारी 10-15 मीडिया वाले लेकिन उस दिन मीडिया ने 23-24 मिन्ट का सिर्फ इंटर्व्यू कवर किया उन्होंने तो उसके नीचे कमेंट जो पड़े उनको वही जान सकते हैं क्या क्या लिखा उन्होंने जो उन्होंने बयान दिये एसपी साहब सामने कड़े हैं हमें बोला जा रहा कि आपने पत्थर चलाए वहां पर इतनी बात ना को कि पत्थर मारे उन्होंने यह किया वो किया जो स्कूल फेवर में आये हुए थे बहुत बयान दिये उन्होंने लेकिन कुछ मरलब उनको मिला नहीं किया था जो जूटे इसपी साहब उदर थे डिएसपी साहब ऑस एसफेचो साहब दो साथ इंस्पेक्टर थे सारे पूलीस वहाए थी लेकिन गलत दिले हम लगाये उन्हें हम लगता है प्रोटेस्ट पर बैठने साहब के बच्छों को जो है एडमिशन मिल जाएगी बहुत मुशकल है बहुत म उजवलो इसलिए हम इसलिए इनको सपोर्ट करना है कि जो छोटे-छोटे बच्चे उनकी खराब नौ और जो माफिया यह जो बच्चों के साथ गलत कर रहा हो ना हो हम इनके साथ अभी भी है और आगे इनको सपोर्ट करेंगे जब तक बच्चों का कोई मसला पूरा ठीक किसे अब हैं मगर मेरे बच्चे भी होते हैं चाहिए जम्यक्री मेरे हैं किसी को रूबल नियुक्त किताबों के किसकी स्कूल का नाम बताओ नभी स्कूल यह जिन्हों के पास अपरूबल ही नहीं है और तो आपके सामने यूनिफार्म को वागया किताबों को वागया जब तक बैठ सकते हैं बैठेंगे आप भी यहां पर स्पोर्ट में आए हैं बिलकुल हम तो पार्टी की तरब से क्योंकि आहमादमी पार्टी का शिक्षा को लेकर एक आरड़ी एक ऐसा इंकलाब लाया है जहां पर डॉनल्ड ट्रंप की पतनी जब हिंदुस्तान आती है तो प्राविंस के वाइस प्रेजिडेंट है यह आज से नहीं बलकि कई सालों से इस लड़ाई को लड़े और काफी हद तक इन्हें सफलता भी मिली है लेकि फिर भी आज एक जिस तरह लैंड माफिया है लियोकर माफिया है उसी तरह से एक प्राइवर्ट स्कूल का माफिया है जो बाहत तो बिलकुल सफेद कपड़ों में है लेकिन अंदर उनके जो कारणामे है वो आपके सामने बड़े सारे स्कूल ऐसे हैं जो फीस का एप्रूबल लिये भी ना कमेटी भी बनी है जिस तरह से इन्होंने कोड का भी दिखाया कोड का जो स्टे ये दिखाते हैं वहा कहेंगे कि जिस दिन से ये सरकार बाती जनता पार्टी के नितरतव वाली सरकार जो केंदर में हैं क्योंकि जम्मु कश्मीर में यूटी है तो लगवग उनी का सीधे तोर पे राज चल रहा है तो मुझे लगता है कानून बवस्ता को पूरे देश के अंदर इन्होंने खिल जिस मांग को लेकर चल रहा है तो पार्टी शाना बाक्शाना इनके साथ कंदे से कंदा मिला का खड़ी है अमिजी किन के लिए कर रहे हैं आप ये प्रोटेस्ट देखे मैं आपको बता दू कि आप मीडिया वाले हम यहां पे जो बैठे हैं चाहे वो कोई पालिटिकल पार जितने भी वर्ग जुड़े हैं सब वर्गों के बच्चे जो है वो प्राइवेट स्कूलों में पड़ते हैं इसी less समझ नहीं जब सुप्रीम कोट ने 2002 का एक्ट है कि कोई भी प्राइबेट स्कूल जो है वो बिजनस नहीं कर सकता नो प्रॉफिट नो लॉस पे चलेगा एजुकेशन पॉलसी है जो बाजपा ने इस बार बनाई जो कॉंग्रेस ने पहले बनाई थी दोनों पॉलसियों में सेम चीज लिखी है कोई प्राइबेट स्कूल बिजनस नहीं कर सकता शिक्षा एक मंदिर है शिक्षा का मंदिर है लेकिन मैं आपको बता दू कि बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है जब मैं नया नया इसमें एक नॉन पॉलिटिकल पेरेट स्कॉन्फरेNS करके कि जितने भी सोशल एक्टिविस्ट हैं जितने भी एंजियो हैं जितने भी पॉलिटिकल पार्टि जितने भी पॉलिटिकल लीडर्स हैं अगर वो समाज के लिए जश करना चाहते हैं तो हमें सबसे पहले אजुकेशन में क्रफ्षान खत्म करनी होगी एजुकेशन माफिया को खतम करना होगा इनके सुधार करना होगा जब एजुकेशन ही हम सुधार नहीं कर पाए तो मुझे एक चीज़ बताईए कि जब आप या मैं जब हम पैदा होते हैं जब हम पैदा होते हैं तो तीन साल के बाद हमारे मावाब जो हैं हमारे बच्चों को स्कूलों में डाल देते हैं, जाने कि पैसा देना स्टार्ट, तीन साल के बाद 20 साल तक वो पैसा देते रहते हैं, उसके बाद उस बच्चे की शादी होती है, पांच साल के बाद उसका बच्चा दुबारा 3 साल, 10 साल के बाद वो दुबारा 3 साल का बच्चा स् कि यही फीस फिक्स करेगी आप MRP की पानी की बॉटल है अगर यह MRP 10 रुपे है तो आप 20 रुपे की लेंगे नहीं लेंगे अगर 10 रुपे की MRP कोई 20 की सेल कर रहा होगा तो आप उसकी F.I.R कटवाएंगे उसकी ओपर एक्शन होगा हो सकता है पचारे को दो चांटे लगागे उसकी दुकान भी बंद कर दी जाए लेकिन प्राइवेट स्कूल माफिया मेरे पास हजारों प्रूफ है LG साहब अगर मैं गलत हुआ मुझे जेल में डाल दीजेगा आप पांच मिनिट का मुझे समय दीजिए जितना भी अजुकेशन डिपार्टमेंट आपका है जितने भी डिरेक्टर है मुझे लगता है कमिशनर सेक्टरी को भी बेब कूब बनाया जा रहा है जितने भी टीमें बनाईगे जितने भी ओर्डर निकालेगे सिर्फ और आईवाश है DC मेडम ने आटर निकाला DC मेडम बहुत ही मांदार है नो डोट लेकिन जिन नागे कमेटिये बनाई है वो भी बहुत ही मांदार है लेकिन उन बिचारों को भी न junior किसक्टर है मिजर्फ गाइड़ कर रहा है विजेपूर स्कूल शिडी राम यूनिवर्सल स्कूल वहाँ पे प्रोटेस्ट किया प्रोटेस्ट के बाद वहाँ इंकॉइडी बैठी इंकॉइडी के बाद टीम गई और टीम को वही बात बोली गई जो पेरेंट्स को बोली गई कि हमारा स्टे है और भाई साब मैं आपके मीडिय के माद्यम से कहना चाता हूँ अगर मैं गलत हुआ मुझे जेल में डालिये मैं हाई कोट के खिलाब कैसे जा सकता हूँ आनेवल हाई कोट के खिलाब ये रेखिए आनेवल हाई कोट और सुप्रीम कोट ने ये बात कही है कि आपका अगर stay भी है लेखिए Captain Evans जाने कि आपका stay भी है such type of school management in law would be authorized to charge and collect only that fees from the student which was earlier regulated by the FFRC कि जो आपकी FFRC ने fees regulate की है अगर आपका stay भी है तब भी आप एक पैसा जादा नहीं ले सकते वो जिनाब 9000 के बतले 17000 प्याबर बच्चे से ले रहे हैं वो ज इस फिक्स हुई है उसके उपर 500-800 पर बच्चे से पर महीने ले रहे हैं जानी कि दो साल में अगर देखा जाए तो 36000 पे के करीव-करीव उन्होंने पर बच्चे को बापिस करना है जिनके स्कूल में 1500-3000 बच्चा है तो मुझे बताईए क्रोन उर्पे का नेक्सर चला रह लेकितर चेह बात करने के लिए कि हुए बडी बडी सुनने के बात है कि डा में लोगों के है तो यहां पर आएंग उस्तरा मैंने बीजीपी को कांग्रेस को N.C. को P.T. को आमादी पार्टी को अपनी पार्टी को जित्नी भी पार्टी है जित्नी भी सोचल अक्टिविस है माने सबको यह बोला कि इस लड़ाई में इकठे हो जाए यह लड़ाई जो है के बच्चे के लघा है मेरे बच्चे केंद्रिय विद्याले में है जहाँ पे कोई युट हेही नहीं जहाँ पर निकालने में प्राबलम क्या है जो आपकी कमेटी ने फीस फिक्स की है उसके उपर किसी पेरेंस को एक्स्रा लूटा गया है तो आप सीधे और निकाली कि रिफंड कर दी जाए जो बुक्स आपने निकाला आपने बोला यू के जी तक कोई बच्चा जो है वह बैग स्कूल में नहीं लेगा जब तीन बुक्स लगनी है और आपने यडय क्लास तक ट्वलथ क्लास तक सभजेक्ट बता दी है इतने सभजेक्ट लगने हैं तो आपने 15 15 20 20 भ cousins लगा दी है वह बापिस क्यूँ नहीं करवाी जा रही अभी भी स्कूल जो है 12-12-100 प्या से लेकर 13-13-13-3000 प्या समार्ट कलासिस का ले रहा है एक पैसा भी अप्रूबल नहीं हुआ मैं कितने स्कूलों के नाम बता हूँ जिन स्कूलों ने सैंशिया इंटरेनडैशनल स्कूल बन तलाब जिसने स्कूल में बुक सेल की और डवल अनुवल चार्जिस पैरेन्ट से लिया फीस भी एक्स्टर लिया लेकिन अभी तक कोई भी नहीं एक पैरेन्ट जो जागा उसने 19,000 प्या बापिस लिया एक पैरेन्ट जा गया उसने अपने हस्बेंट की मेहनत की कमाई थी वो मेहनत की कमाई उसने बोल कर उसको थोड़ा सा बताया उसने सब कुछ एप्रूब जो अवेर हुआ 19,000 प्या बापिस मिला मॉंटलिटेरा जी स्कूल तलाब तिलो बोडी जो 20,000 पे 17,000 से 20,000 प्यानुवल चार्जिस ले रहा था आज यहां पे पता कर लिजिए जब मैंने वीडियो बनाई मैंने अवेर किया तो आज 8,000,000 पे पे आ गया है लेकिन जो पिछला लूटा हुआ पैसा है वो कौन बापिस करवाएगा आपकी सारी बातें सही है अपने पहले ही कहा दिया कि मैं non-political इहां पे parents would क्या आपकी parents association registered है parents association नहीं होती तो यह माफिया में को छोड़ते यह माफिया मीं जोड़ते अगर मम जोड़ते नहीं हो औक यह जोड़ी से है आप समझदार है अब मुझे एक चीज़ बताइए लेकिन लोग आपके साथ क्यों नहीं है सुनिए सारी पेरेंट आने वाली है तीन चार लोग आएंगे सभी कठे तो आ नहीं सकते और हर प्रोटेस्ट में वो आ रहे हैं तीन तीन चार चार लोग आ मैं परेंट की मजबूरी समझ रहा हूँ आप अप अपने बच्चे के लिए आप भी डरते होंगे कि मैं सामने आँगे तो जिस तरह यह बच्चे यह बच्चेरा से होटके आया है लेकिन एक पेरेंट आया है आप देख रहे हैं बीच-चालिस-चालिस-चालिस अगर स्कूल में कठे होते हैं तो उनको क्या कर दिया जाता है उनको ड्राया जाता है दमकाया जाता है उनके बच्चे के इडिविशन के लिए कुछ किया जाता है जिस तरह इस पेरेंस को ब्लैक्मिल किया जा रहा है अब आप बताइए जिस तरह देखिए गर में बैठ कर पेरेंस बचार ने Parents Association बनाई इसलिए थी कि आप सियासत में आ सको, सियासत आपकी चली नहीं, तो आगे फिर से पेरेंट आससेशन में, मुझे एक चीज़ बताइए, अगर कोई सियासत में भी आ गया, अगर कोई सियासत भी करता है, तो क्या Politics गलत चीज़ थी? आप क्या चाहते हैं कि पॉलिटीशन जो है अगर कोई अच्छी एजूकेशन के ओपर अच्छी एजूकेशन के सुधार के ओपर लोगों का बले के लिए अगर पॉलिटिक्स में वो आता है तो मेरे साथ से गलत नहीं है लेकिन रही बात कि मैं आज भी आज भी नॉन पॉलि कोई एक इंसान लेकिन लोग जानना चाहते ना जो नाम और फेम आप पाना चाहते थे आम अधी पार्टी से वह आपको मिला नहीं इसलिए आप वापस आगे मेरी बात सुनिए पेरेंट एस्वेशन जमू बंद ही किस ने की शायद आपने मीडिया भी स्टार्ट नहीं की हम लोग आपके बच्चों के लिए लगे हैं सवाल कीजिए डिरेक्टर आप लोगों को एंटर भी नहीं करने देगा क्योंकि उसको पता है कि वो खुद वो चोर है क्योंकि उनको पता है मीडिया इमांदार है मीडिया सवाल पूछेगी वह पता किन मीडियों को बुलाते हैं जो मीडिया सवाल नहीं करेगी उन लोगों क काम है यही है आप लोग बड़ी मांदारी से काम कर रहे हैं कि आप सवाल पूछ रहे हैं और यह जंता के सवाल होते हैं तो यही मैं चाहता हूं कि डारेक्टर एजुकेशन जमूग कहीं पर भी मेरे पास आजाए डिवेट के लिए मुझे बुला ले एल जी सहब पांच मिनट दीजिए पांच मिनट हजारों लाखों प्रूफ इस प्राइवेट स्कूल माफिया के खिलाफ दे दूँगा जब दसर पे मर्पी है तो बीसर पे कैसे ली जा रही है रिफंट फीज का आडर क्यों नहीं जब एक्स्रा बुक्स लगाई जा रही है लुट जाता है उसके बाद निकाले जाते हैं क्यों आडर में कमेटी यही बढ़ाई जाती है जिनको जेके अफफसी का ही पता नहीं हम तीन दिन दरने वे यहां बैठे हुए हैं और मैं आपके चैनल के माधियम से सबी मीडिया का बहुत बहुत शुक्रियादा करता हूं एक यही आवाज रही है यही माधियम रहा है हमारे पास कि हमारी आवाज उपर तक पहुंच सके लजी साहब आपको भी बदनाम करने की कोशिश की जा रही है अगर आप इमानदार है तो पांच मिनिट का समय दे दीजिए आप बड़े बड़े लीडरों से तो मिल लेते हो पांच मिनिट का समय दे दीजिए अगर आप एजुकेशर माफिया को खतम करना चाहते हो जंता का बला करना चाहते हो पेरेंट्स का मला करना चाहते हो और पेरेंट्स का लूटा हुआ करोण और जो बापिस करवाना चाहते हो आपकी बनाई हुई कमिट्री ने प्रूब कि मेरे आज भी फोन देख लिए मुझे कितनी विशिस और कितनी दुआय मिलती है मुझे दुआय चाहिए दुआय मिल रही है लेकिन मजबूरी पेरेंस की है जिस तरह इस पेरेंस की मजबूरी है जिस तरह यह पेरेंस आये हैं यहां कि इनकी मजबूरी है हर एक पेरेंस बचा ऩहारा डरता है ये लोग ब्लैक्मिल करते हैं स्कूल वाले जो है इनको ब्लैक्मिल करते हैं कि आपके बच्छे को डिविशन नहीं दिजाएगी आप आप समझदार हैं कि 1500 बच्चा होगा अगर आप मेरे कमेंट्स पढ़ेंगे आप अपने नीचे भी कमेंट्स पढ़ लेंगे तो आप देख लेना कि 300 कमेंट्स आएंगे तो 300 में से आपकी सारी बाते सही हैं लेकिन आपकी सारी जुड़ने रहे हैं देखिए मैं आपको बताओं कि यह कोई मैं चाहता तो यहां 50 बंदे अपने मोहले के बिठा देता अभी भी तो आपकी पार्टी को इन्वाइड किया आया कोई नहीं आया कैसे यह वही आएंगे तीन दिन मे जो समाज सेवक होंगे जो जो एजुकेशन माफिया के खिलाफ होंगे जो स्कूलों में जाके रिबन नहीं कारते होंगे जो स्कूलों के साथ रिष्टर नहीं निवाते होंगे जो स्कूलों में अपने बच्चे फ्री नहीं पढ़ाते होंगे जो स्कूलों से फंड्स नही हो जाएए कठे आईए आप लोग बोलिए मैं आपके पीशे खड़ा रहूंगा लेकिन आईए तो सही रहना साब ने कहा कि मैं जितने भी प्राइवेट स्कूल है मैं जेल में डालूँगा मुझे प्रूफ दीजिए हजारों प्रूफ देने को त्यार हूँ आए रहना साब हजारों प्रूफ देने को त्यार हूँ आपके ही कार्प्रेटर आपके ही लीडर और भी पार्टियों के लीडर ज जो कि यहां पर प्रोटेस्ट पर बैठे हैं, आपकी इस सब्सक्राइब क्या राय है, आप भी अपनी राय जो है, जो सांजा कीजिएगा, इसी तरह की मज़ीद अपडेट्स के आप देखते रहें, निवसेर इंडिया, मैर फाजमडाएंग, कैमराबैन शानुवाज के साथ उलमाँ के सब्सक्राग रूप mês की मजबा है, भी अपनी शोर्टेस्ट प्रोटेस्ट प्रकाइब यмस के सब्सक्राइब कानि मज़ अपनिएगा राय है, जो सक्राओते हैं, यृ puisब तरह की मज़िएगा है, ब Σब्सक्राइब